नमस्कार, Raaznama TV पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
दीपिका पादुकोण की फिल्म कल्कि 2898 AD release होते ही चर्चा का विषय बन गई। बता दें कि दीपिका स्टारर तीन बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्म्स जैसे जवान, पठान और फाइटर ने 2550 करोड़ से ज़्यादा की कमाई अपने नाम की है, जिसके बाद सफलता के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए उनकी हालिया सफल फिल्म कल्कि 2898 AD ने भी करोड़ों की कमाई जारी रखी है, जिससे उनका करियर शानदार तरीके से आगे बढ़ रहा है। कल्कि 2898 AD की रिलीज के बाद से ही दर्शक और क्रिटिक्स दोनों ही बॉलीवुड की क्वीन की लगातार बैक टू बैक हिट फिल्मों के बारे में बात कर रहे हैं। ऐसे में अब कल्कि उनकी सफलता में एक और बड़ा इजाफा करती नजर आ रही है। कई लोग सिनेमा घरों में जाकर फिल्म को बार बार देख रहे हैं। इस तरह से दीपिका की बेहतरीन परफॉर्मेंस की तारीफों के पुल भी सोशल मीडिया पर फैंस और दर्शकों द्वारा खूब बांधे जा रहे हैं। एक कमेंट में कहा गया है कि हर फिल्म जिसमें दीपिका पादुकोण और आग हो, वो बिल्कुल एक सफलता की कहानी बन जाती है। यह ओम शांति ओम, पद्मावत के बाद कल्कि 2898 AD से साबित होता है। उनका फायर सीन, जिसमें वह ऑन स्क्रीन और ऑफ स्क्रीन दोनों जगह मां की भूमिका निभाती है, वह इस पार्ट का मुख्य आकर्षण बन गया है। जैसा कि प्रभास ने बताया है, अगले पार्ट में उनका बहुत बड़ा हिस्सा होने वाला है। यह हमें पद्मावत के जौहर वाले सीन की भी याद दिलाता है। ऐसे में कहना गलत नहीं होगा कि उनके फायर सीन्स हमेशा आइकॉनिक होते हैं। इन सब के बीच में एक और उत्साही फैन ने कहा, दीपिका पादुकोण बड़े स्क्रीन और बॉलीवुड की क्वीन है। पिछले 2 साल में उन्होंने बैक टू बैक 4 सफल फिल्में दी है। इससे पता चलता है कि दीपिका फिल्म रिलीज होने के लगभग एक महीने बाद भी अपनी परफॉर्मेंस से दिल जीत रही है। अपने डेब्यू से लेकर हाल की सफलताओं तक उन्होंने लगातार सीमाओं को पार किया है और बॉलीवुड में लीडिंग एक्ट्रेस होने का सही मतलब भी समझाया है। जैसे जैसे दीपिका आगे बढ़ती जा रही है और सफलता हासिल कर रही है, वह इंडियन सिनेमा की टॉप स्टारर बनी हुई है। स्क्रीन पर उनकी मौजूदगी और हाई बॉक्स ऑफिस नंबर्स इस बात के सबसे बड़े सबूत हैं।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama TV के साथ। धन्यवाद।